शिक्षक साथियों नमस्कार, मेरे चैनल EDUCATOR JI में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। इस वीडियो में SSA मद niyojit शिक्षकों के मई माह वेतन भुगतान हेतु राशि के जिलावार आवंटन का अपडेट जानेंगे तथा यह भी जानेंगे कि SSA मद में आज शाम तक अप्रैल माह का वेतन भुगतान किस जिला में संपन्न होगा। साथ ही यह भी जानेंगे कि GOB मद में जिलावार आवंटित राशि से कितने माह का वेतन भुगतान संपन्न होगा और कब से वेतन भुगतान प्रारंभ हो जाएगा। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दें। बात करें SSA मद मई माह वेतन भुगतान हेतु जिलावार आवंटन की, तो सूचना है कि कल ही यह राशि परियोजना को प्राप्त हो गई है। अब आज अथवा कल शाम तक इस राशि का जिलावार आवंटन हो जाएगा। यह निर्भर इस बात पर करेगा कि संबंधित अधिकारी महोदय परियोजना में हैं अथवा नहीं, क्योंकि परियोजना में जिलावार आवंटन की प्रक्रिया बिल्कुल ही सरल होती है। बात करें SSA मद अप्रैल माह वेतन भुगतान की, तो आज भोजपुर जिला के शेष सभी प्रखंडों का वेतन भुगतान संपन्न हो जाएगा। ज्ञात हो कि कल बड़हरा, कोइलवर, उदवत नगर समेत और कुछ प्रखंडों का भोजपुर जिला में वेतन भुगतान संपन्न हो गया था और बाकी बचे शेष प्रखंडों का वेतन भुगतान आज संपन्न होगा। अब बात करते हैं GOB मद शिक्षकों के तीन माह वेतन भुगतान की, तो आपको ज्ञात है कि कल GOB मद में चार माह वेतन भुगतान हेतु जिलों को राशि भेज दी गई है। यह राशि आज शाम तक शो करने लगेगी, जिसके बाद मार्च तथा अप्रैल माह की वेतन भुगतान प्रक्रिया सभी जिलों में एक साथ प्रारंभ की जाएगी। चूंकि अभी मई का वेतन विपत्र किसी भी जिले में पूर्णतः तैयार नहीं है, इसलिए मार्च तथा अप्रैल माह का वेतन भुगतान इस मद में होने के बाद ही मई माह की वेतन भुगतान प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। सोमवार के बाद GOB मद में मार्च एवं अप्रैल माह का वेतन भुगतान शिक्षकों के खाते में जाना प्रारंभ हो जाएगा। तो इस वीडियो में अभी इतना ही अपडेट है। धन्यवाद।